तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel science bunkers पर। दोस्तों आज बहुत important topic body fluid circulation को लेकर के आया हूं और class11 में ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंडर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक ये आता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से बहुत सारे बनते हैं, तो वही क्वेश्चन सेलेक्टेड मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। लगभग इस वीडियो में एंड तक 55 question है और बहुत अच्छे क्वेश्चंस का एक आप कह सकते हैं कि एक कलेक्शन है, तो एंड तक ज़रूर वीडियो देखिए। मे बी पॉसिबल कि इसमें से कोई डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको मिल जाए वहाँ पे आपके एग्जाम में, तो ज़रूर देखिएगा इसे एंड तक। बाकी दोस्तों मैंने प्रीवियस जो Target टेस्ट सीरीज़ में वीडियोस बनाए हैं, छः वीडियोस बनाए हैं, सातवां वीडियो है, वो छः अभी तक नहीं देखे हैं, आप न्यू ज्वाइन हो रहे हैं तो वो छः भी देखिए, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। question नंबर वन देखते हैं, मैमेलियन हार्ट इज़। दोस्तों अच्छा question है, बहुत कॉमन question है, मायोजेनिक, ठीक है, मसल्स का बना हुआ हार्ट है, मसल से ही कंट्रोल होता है, तो मायोजेनिक हार्ट जो है मैमेलियन हार्ट का रहेगा, ठीक है दोस्तों। सेकंड question देखते हैं, ए ग्रेन्युलोसाइट्स आर, ठीक है, ए ग्रेन्युलोसाइट्स आपसे पूछी हैं, तो दोस्तों इओसिनोफिल ये ग्रेन्युलोसाइट्स में है, न्यूट्रोफिल ग्रेन्युलोसाइट्स में है और बेसोफिल भी ग्रेन्युलोसाइट्स में है। तो ए ग्रेन्युलोसाइट्स तो इसमें से एक भी नहीं है। ए ग्रेन्युलोसाइट्स में आते हैं लिम्फोसाइट्स, ठीक है दोस्तों, और दूसरा आते हैं मोनोसाइट्स, ठीक है, तो दोनों ही इसमें नहीं है और ये ए ग्रेनुलोसाइट्स के अंदर कोई भी इसमें से नहीं आएगा, तो नन ऑफ द अबव इसका आंसर बनेगा दोस्तों। question नंबर थर्ड देखते हैं दोस्तों, ग्रेनुलोसाइट्स आर. तो दोस्तों ग्रेनुलोसाइट्स में देखिए मैंने अभी बताया आपको कि ये दोनों ए ग्रेनुलोसाइट्स में आती हैं, तो ग्रेनुलोसाइट्स जो रहेंगी इसमें से दोस्तों इओसिनोफिल रहती है, ठीक है, नन का ऑप्शन तो नहीं आएगा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट जाएगा। दोस्तों याद करने का भी एक तरीका बता देता हूँ, अगर आपको ग्रेनुलोसाइट्स याद करनी है तो आप एक कोड याद सकते हैं बेन, ठीक है, जैसे बेन टेन देखा होगा बचपन, तो बेन नाम याद रख लीजिए, बेसोफिल, इओसिनोफिल और न्यूट्रोफिल, ठीक है, ये आपके किस में आती हैं, ग्रेनुलोसाइट्स में आती हैं, ठीक, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। देन लिम्फ इज विदाउट, इसमें लिम्फ में क्या नहीं होता दोस्तों, ल्यूकोसाइट्स होती हैं, डेफिनेटली प्लाज्मा है, एरिथ्रोसाइट्स रेड कलर की होती हैं, ये नहीं होती दोस्तों, है ना, और आरबीसीज क्योंकि लिम्फ में नहीं पाई जाती इसलिए लिम्फ का जो कलर है वो पेल येलो या कलरलेस भी कई बार हम बोल देते हैं दोस्तों। नेक्स्ट question है, blood does not contain, blood इसमें से क्या कंटेन नहीं करता, तो इलास्टिन प्रोटीन्स नहीं कंटेन करता दोस्तों, कैल्शियम, प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रोनोजन तो रहते हैं ब्लड में, इलास्टिन प्रोटीन नहीं होता। इलास्टिन प्रोटीन फिर कहाँ पाया जाता है दोस्तों, ये आपके मसल्स में पाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। देन question नंबर सिक्स देखते हैं, ventricle is a thick walled as compare to auricle. जो वेंट्रिकल्स हैं उनकी वॉल थिक होती हैं ऑरिकल से, तो आ, किस लिए होती हैं, because it is present on the posterior side, इसका मतलब नहीं है।
It is to pump blood, हाँ ये सही बात है, है ना, ब्लड को पंप करना होता है, ठीक है, इसीलिए जो वॉल्स होती हैं वेंट्रिकल्स की वो थिक होती हैं, प्रेशर ज़्यादा लगता है वेंट्रिकल्स पर, ठीक है दोस्तों। Then artic arteries are thick walled because, arteries जो होती हैं वो क्यों थिक वॉल्ड होती हैं, क्योंकि दोस्तों अगर थिक वॉल्ड होंगी और उनका ल्यूमन रहता है कम तो प्रेशर जो है हाई हाई प्रेशर से वो क्या कर सकती हैं, पूरी बॉडी में ब्लड सप्लाई कर सकती हैं, इसीलिए आर्टरीज थिक होती हैं। अब आप देख लीजिए the blood flows with jerk in them, ठीक है, एकदम जर्क के साथ में ब्लड वहाँ फ्लो होता है, पंप होता है ब्लड, है ना। Then name of pacemaker is, ठीक है, ऐसे नोड होता है, ठीक है, पेस मेकर का जो नाम है वो क्या है, ऐसे नोड है, sino auricular node. Then question number nine देखिए, which help in blood clotting, ठीक है, इसमें से आप पता है सोडियम नहीं है, बिलीरुबिन कहाँ से आ गया, तो फाइब्रोनोजिन ही है जो ब्लड क्लॉटिंग में क्या करता है, हेल्प करता है दोस्तों। question नंबर टेन देखिए, a portal system is one in which, ठीक है, पोर्टल सिस्टम क्या होता है, आपने पोर्टल सिस्टम अगर सुना हो तो पोर्टल सिस्टम में क्या होता है दोस्तों कि जो वेन्स होती हैं, एक ऑर्गन दूसरे ऑर्गन से वेन्स के थ्रू कनेक्टेड रहता है, ठीक है, कैपिलरीज के थ्रू कनेक्टेड रहता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं, पोर्टल सिस्टम भी बोलते हैं। तो आप देख लीजिए, अब vein start from organ end up in heart, ठीक है, तो ऐसा नहीं है। A vein start from an organ and end up in another organ, ठीक है, ये क्वेश्चन, ये आंसर आपका सही होने वाला है दोस्तों। Then question number eleven देखिए, cells which help in stopping the flow of blood are, ठीक है, तो stopping the flow of blood का मतलब क्या है कि कोगुलेट कर रहा है ब्लड को, ठीक है, तो वो सेल्स कौन सी हैं आपकी, प्लेटलेट्स के या थ्रोम्बोसाइट्स के अलावा दूसरी नहीं हो सकती, ठीक है। question नंबर ट्वेल्व देखिए, coagulation of blood occur due to, ठीक है, जो कोगुलेशन है ब्लड का वो क्यों होता है, डिस्ट्रक्शन ऑफ आरबीसी की वजह से नहीं, डब्ल्यूबीसी की वजह से नहीं, डिस्ट्रक्शन लिम्फ की वजह से भी नहीं, डिस्ट्रक्शन ऑफ ब्लड प्लेटलेट्स की वजह से होता है दोस्तों, है ना। तो ये कॉमन क्वेश्चन है। नंबर थर्टीन देखिए दोस्तों, metal essential for haemoglobin formation, है ना, ये मैं कई बार बता चुका हूँ आपको, ये कौन सा रहेगा, आयरन। क्लोरोफिल के लिए कौन सा रहता है, एक बार रिवाइज करिए, मैग्नीशियम टू प्लस, है ना, और जो हीमोग्लोबिन है वो उसके लिए iron. Then question number fourteen देखिए, the antibodies combat with antigen by, देखिए एंटीबॉडी और एंटीजन, ठीक है, ये आपस में क्या एग्लूनेट करते हैं, ठीक है, कोगुलेट करते हैं, ठीक है, प्रेसिपिटेट करते हैं, ठीक है, न्यूट्रलाइज करते हैं एक दूसरे को, तो ये सारे ही ऑप्शन सही होने वाले हैं दोस्तों, ठीक है, all of the above. A person with antigen A in the RBC and antibody B in the plasma, ठीक है, तो इसका ब्लड ग्रुप आपसे पूछा गया है कि कौन सा ब्लड ग्रुप हो, तो जो एंटीजन होता है आरबीसी पे वही ब्लड ग्रुप रहता है दोस्तों, तो इसका जो ब्लड ग्रुप रहेगा ए रहेगा। ध्यान रखेंगे अगर ए वाला है तो इसके बाद जो एंटीबॉडी होगी दोस्तों वो कौन सी होगी, बी होगी, ठीक है, और जो बी है अगर किसी का ब्लड ग्रुप तो उसके पास एंटीबॉडी ए होगी। ए वा, ओ वाले के पास जो है दोस्तों वो दोनों ही एंटीबॉडी होती है, ए और बी, एंटीजन नहीं होता। तब के जो ब्लड ग्रुप ए बी है उस पर आपको कोई एंटीबॉडी नहीं मिलेगी, दोनों एंटीजन मिलेंगे, यानी ए भी मिलेगा और बी भी मिलेगा। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा दोस्तों। इसीलिए कोई एंटीबॉडी ओ के ओ के पास में एंटीबॉडीज़ दोनों हैं, इसीलिए आप कह सकते हैं कि एंटीजन नहीं है, इसीलिए ये किसी को भी ब्लड क्या कर पाता है, डोनेट कर पाता है, because it is having no antigen. तो वहाँ पे उस एंटीजन के लिए दूसरे ब्लड ग्रुप के पास में कोई भी एंटीबॉडी नहीं बनती, इसीलिए ओ जो है वो डोनर है यूनिवर्सल। तबकि अगर मैं बात ए बी की करूँ तो जो ए बी ब्लड ग्रुप है उसके पास दोनों एंटीजन है, ठीक है, एंटीबॉडी नहीं है, इसीलिए ये रेसिपेंट होता है, ठीक है, किसी के लिए भी एंटीबॉडी नहीं है इसके पास, इसलिए ए से भी ले सकता है ब्लड, बी से भी ले सकता है, ठीक है, ओ से भी ले सकता है, ए बी से भी ले सकता है, इसीलिए यूनिवर्सल रेसिपेंट है। और जो ओ ब्लड ग्रुप है वो यूनिवर्सल डोनर है। इसमें अगर मैं आर एच फैक्टर की बात करूं तो प्लस माइनस, वो देख लीजिएगा, आर एच फैक्टर है तो प्लस और आर एच फैक्टर नहीं है तो minus. Then question number 16, blood is, ठीक है, ब्लड कैसा होता है नेचर में, ठीक है। तो दोस्तों आपको बता दूं कि जो ब्लड है ना, ये वैसे एक बफर सॉल्यूशन है, ठीक है, और ये जो इसका पीएच रहता है ब्लड का, ये लगभग 7.35 से लेकर के 7.45 तक रहता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि स्लाइटली ये जो है बेसिक की तरफ है, या हम एल्कलाइन बोल सकते हैं। वैसे बफर सॉल्यूशन रहेगा दोस्तों। Question number 17, carotid arteries carry, जो कैरोटिड आर्टरीज हैं वो कैसा ब्लड कैरी करती हैं या कहाँ से कहाँ तक ब्लड कैरी करती है। देखिए कैरोटिड जो आर्टरी है ना दोस्तों, ये ब्लड को ले जाती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, तो आप देख लीजिए कौन सा ऑप्शन है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड टू ब्रेन, ठीक है। देन question नंबर 18 देखिए, function of S A node, ठीक है, तो हम जानते हैं जो एस ए नोड है ये पेस मेकर होती है, ठीक है, और क्या करती है, हार्ट बीट को रेगुलेट करती है, तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट जाएगा। Largest corpuscle in the blood is, इसमें से सबसे लार्जेस्ट जो होती हैं दोस्तों, अच्छा question है, कई बार पूछा जा चुका है, मोनोसाइट सबसे लार्जेस्ट है दोस्तों, मोनोसाइट्स आर लार्जेस्ट। सबसे छोटी की अगर बात हो तो लिम्फोसाइट्स रहती हैं दोस्तों, और अगर आपसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स में पूछा जाए तो सबसे छोटी प्लेटलेट्स होती हैं दोस्तों, ध्यान रखेंगे। Then thrombokinase is produced in, ये ट्वेंटी question है। थ्रोम्बोकाइनेज आपको पता है कि वो ब्लड क्लॉटिंग में ही प्रोड्यूस होता है, ठीक है। थ्रोम्बोकाइनेज, थ्रोम्बोप्लास्टिन, प्रोथ्रोम्बिन, फाइब्रोनोजिन, है ना, थ्रोम्बिन, ये सब आपने पढ़ा होगा। Then question number 21 देखिए, hypophyseal portal system present in, तो हाइपोफाइजियल जो पोर्टल सिस्टम है ये सभी में प्रेजेंट होगा, ऑल ऑफ द अबव जाएगा, ठीक है। ये क्या करता है, हाइपोफाइजियल सिस्टम हाइपोथैलेमस को, हाइपोथैलेमस को कनेक्ट करता है किससे, एंटीरियर पिट्यूटरी से दोस्तों, है ना। तो ये ऐसा सिस्टम है, तो इनमें सभी में प्रेजेंट है। देन नेक्स्ट है question number 22, cells which help in transportation of oxygen are. देखिए O2 का जो है वो आरबीसीज करते हैं, क्योंकि डब्ल्यूबीसी लिक्विड तो एक ही बात है, डिफेंस में काम करती हैं, और थ्रोम्बोसाइट्स क्लॉटिंग में काम करती हैं। तो जो सेल्स ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन में या CO2 में हेल्प करती हैं मोस्टली, वो क्या है, आरबीसीज हैं।
Respiratory pigment present in RBC of vertebrate blood is called as. देखिए हीमोग्लोबिन ही होता है, हम जानते हैं कि हमारे अंदर जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट है वो क्या है, हीमोग्लोबिन है। और जो हिमेटिन है ये इसकी एक डीनेचर्ड फॉर्म है हीमोग्लोबिन की, और इसमें ऑक्सीडेशन हो जाता है, ठीक है, आयरन का, आ, तो ये तो नहीं हो सकता। हिमेटोक्रोम और एरिथ्रोसाइनिन दोस्तों ये पिगमेंट्स एल्गी के अंदर पाए जाते हैं, एल्गी पिगमेंट्स हैं ये, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, haemoglobin. Then which of the following is termed as graveyard of RBC. अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर लीजिए, आ सकता है, बहुत पूछा जाता है वाला क्वेश्चन। आप याद करिए 2014 के क्वेश्चन पेपर में भी ये पूछा गया था, मैंने आपको बताया था कि जो डॉक्टर्स वगैरह होते हैं वो राइट साइड में एब्डोमेन की टच करके बता देते हैं कि मलेरियल सिम्टम्स हैं या नहीं है, या डेंगू सिम्टम्स हैं। एक्चुअल में क्या होता है कि आरबीसीज की जो है बहुत हाई नंबर में डेथ होती है और ये सेल्स जो होती हैं वो डिस्ट्रक्ट होकर के आप कह सकते हैं कि ये इनकी डेथ हो जाती है आरबीसीज की और कलेक्ट हो जाती हैं किसमें, स्प्लीन में, है ना। इनके शव कहाँ दफनाए जाते हैं आरबीसीज के, वो स्प्लीन में दफनाए जाते हैं, इसलिए इसको ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी बोला जाता है। देन ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, in case of active immunity, active immunity में क्या करते हैं, killed pathogens are inoculated, antibodies are injected, antitoxins are injected, all of the. देखिए ऑल ऑफ द ऐसे नहीं लगा देंगे बिल्कुल देखा कि ऑल ऑफ द, ध्यान से पढ़ेंगे इसको। एक्टिव इम्यूनिटी की बात हो रही है, एक्टिव इम्यूनिटी का मतलब है कि जो आपकी बॉडी है वो एंटीबॉडीज़ सेल्फ बना रही है, ठीक है। अब इसमें भी दो तरीके हैं, या तो नेचुरली बन सकती है एक्टिव इम्यूनिटी या आर्टिफिशियली बन सकती है। जो आप वैक्सीन्स वगैरह दे सकते हैं दोस्तों, देते हैं, तो उसमें क्या होता है कि हम वीकेंड या किल्ड पैथोजन को इनोकुलेट करते हैं, या हम कह सकते हैं किल्ड मतलब वीकेंड फॉर्म में उस पैथोजन को बॉडी के अंदर एंटर करा रहे हैं, जिससे बॉडी प्रिपेयर हो जाती है, ठीक है। तो ऐसे में जो बॉडी है वो उस पैथोजन के लिए जो एंटीबॉडीज़ बना रही है वो तब बना रही है जब आपने उस पर्टिकुलर पैथोजन को बॉडी को दिखाया या एक्सपोज कराया, ठीक है। और अपने आप ही अगर वो पैथोजन एक्सपोज हो रहा है, जैसे बच्चा बीमार पड़ता है उसके बाद उसकी इम्यूनिटी, कहते हैं ना बच्चे का बीमार पड़ना भी ज़रूरी है, क्यों? तो उसकी जो एक्टिव इम्यूनिटी है वो डेवलप होती है उससे, ठीक है। तो क्या बॉडी अपने आप क्या करती है कि पैथोजेंस को टैकल करती है और उनके लिए अपने आप ही एंटीबॉडीज़ बनाती है। इस तरीके की जो बॉडी मतलब इम्यूनिटी होती है वो एक्टिव होती है। अगर आप एंटीबॉडीज़ इंजेक्ट कर रहे हैं या एंटीटॉक्सिन्स इंजेक्ट कर रहे हैं तो ऐसी इम्यूनिटी आपकी पैसिव इम्यूनिटी कहलाएगी दोस्तों, है ना। बॉडी ने खुद नहीं किया या आपने बाहर से एंटीबॉडीज़ इंट्रोड्यूस कराई, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या जाएगा, killed pathogens are inoculated. Question number 26 देखिए, antigens produced by the virus are, ठीक है, ये वायरस होते हैं दोस्तों, ठीक है।
सिस्ट्रॉन तो डीएनए के पार्टिकल्स हैं, है ना, म्यूटॉन्स हो नहीं सकते, ये भी डीएनए के पोर्शंस हैं, लाइसेंस प्रोटीन होते हैं, ठीक है, तो ये नहीं है, इसका आंसर आएगा वायरस, ठीक है। ट्वेंटी सेवन question देखिए, अच्छा question है, hardening of wall of small arteries is. देखिए वॉल हार्डनिंग की अगर बात हो रही है और आपको दोनों ही ऑप्शन दिए हैं, एंट्रोस्क्लेरोसिस भी दे रखा है और एथेरोस्क्लेरोसिस भी दे रखा है, तो इसमें आपको आर्टरियोस्क्लेरोसिस पे करना पड़ेगा क्योंकि आर्टरीज के बारे में पूछा गया है। तो ये भी हार्डनिंग होती है और ये भी हार्डनिंग ही है वॉल्स की, आर्टरीज की, लेकिन इन दोनों में थोड़ा सा अंतर है। अंतर क्या है कि एक स्पेशल कंडीशन बन जाती है, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि जो आर्टरीज होती हैं वो हार्डन हो जाती हैं और जो ब्लड का फ्लो है या सर्कुलेशन है वो गड़बड़ा जाता है दोस्तों, है ना। और ये जब हम एथेरोस्क्लेरोसिस के बारे में करते हैं तो बेसिकली हम बात करते हैं फैट डिपोजिशन वगैरह के जब हो जाता है तो ये कंडीशन प्लेग को लीड करती है ना, प्लेग ये जो है एथेरोस्क्लेरोसिस का एक कह सकते हैं एक रिजल्ट होता है प्लेग, ठीक है, ये एक स्टेट होती है, ठीक है। तो दोनों ही यहाँ पर कह सकते हैं हम बहुत ख़तरनाक स्थिति है, लेकिन आपसे यहाँ पे स्मॉल आर्टरीज़ के बारे में पूछा है तो आप आर्टियोस्क्लेरोसिस लगाएंगे। अगला ही question देखिए, narrowing of lumen of artery because of deposition of fat. मैंने बताया कि स्पेशल केस था, ठीक है, तो डिपोजिशन ऑफ फैट आपसे पूछ रहा है तो इसमें आप एथेरोस्क्लेरोसिस लगा सकते हैं। Then next question देखिए दोस्तों, इन मैमल्स, ठीक है, opening of post caval in the right auricle is guarded by. पहला ऑप्शन है मिट्रल वॉल्व। तो मिट्रल वॉल्व जो होती है दोस्तों ये क्या करती है, बैक फ्लो को रोकती है। लेफ्ट आर्ट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल का जो पैसेज है उसमें बैक फ्लो को रोकने के लिए मिट्रल वॉल्व है। और हम बात करें थिबेशियन वॉल्व की तो ये गार्ड करती है थिबेशियन वॉल्व किसको, सुपीरियर वेना कावा को। Superior vena cava impure blood लेकर के आती है ऊपर वाले पार्ट्स जो हैं आपके, ठीक है, ऊपर मतलब एब्डोमेन से ऊपर वाले पार्ट्स के लिए। एंड जो आपकी यूस्टेशियन क्यू ट्यूब है ये क्या करती है, ये ये थोड़ी स्पेलिंग में गड़बड़ है यहाँ, यूस्टेशियन ट्यूब या वॉल्व है ना, तो ट्यूब तो अलग है, खैर हम वॉल्व की बात कर रहे हैं। तो जो वॉल्व होती है ये वाली, ये दोस्तों ये ओपनिंग है जो पोस्ट कैवाल को राइट ऑरिकल को गार्ड करती है, ठीक है, पोस्ट कैवाल को गार्ड करती है राइट ऑरिकल के अंदर, वो कौन सी है ये, ठीक है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों ये जो वॉल्व है, है ना, ये जो वॉल्व है ये इन्फीरियर वेना कावा को एक तरीके से गार्ड करती है, ठीक है, इन्फीरियर वेना कावा जैसे सुपीरियर को तो ये इन्फीरियर वेना कावा को करती है गार्ड। और बाइकस्पिड और इसको तो आप जानती हैं बाइकस्पिड वॉल्व को, ये कहाँ प्रेजेंट होती है, राइट वेंट्रिकल और राइट ऑरिकल के बीच में। तो ये बाइकस्पिड वॉल्व जो होती है ये पैसेज देती है, ठीक है, यानी कि आपका जो राइट सॉरी लेफ्ट जो आपका ऑरिकल है और जो आपका लेफ्ट वेंट्रिकल है उसके बीच का जो पैसेज होता है वहाँ कौन सी वॉल्व प्रेजेंट होती है, बाइकस्पिड वॉल्व। तो इसका जो करेक्ट आंसर जाएगा दोस्तों वो कौन सा जाएगा, उसका आंसर जाएगा यूस्टेशियन वॉल्व, ठीक है। देन question number 30 देखिए, chief difference between the erythrocytes of man and frog. मैं आपको बता चुका हूँ कि जो फ्रॉग की जो आरबीसीज हैं वो न्यूक्लिएटेड होती हैं, तो आपको यहाँ से पता लग गया होगा कि जो ह्यूमन एरिथ्रोसाइट्स हैं उनमें कोई न्यूक्लियर नहीं, न्यूक्लियाई नहीं होती, ठीक है, और जो फ्रॉग है उसमें न्यूक्लियस होती है मैच्योर आरबीसीज में, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा जाएगा दोस्तों? Human erythrocytes have no nuclei. 31 question देखिए, coagulation of blood occur due to, ठीक है, ये मैं आपको बता चुका हूँ, है ना, because change of fibrinogen into the fibrin, ठीक है। Then question number 32, safe and effective means of producing artificial immunity against smallpox by vaccine was discovered by. ये अच्छा question है, ये आपके एनसीईआरटी में 9th क्लास की दे रखा है, एडवर्ड जेनर, ठीक है। इन्होंने ही हमें कह सकते हैं कि इम्यूनाइजेशन फादर भी बोला जाता है, father of immunisation. Louis Pasteur vaccination के फादर हैं, और ये पोलियो वैक्सीन को जो डिस्कवर करने वाले हैं वो डॉक्टर साल्क हैं दोस्तों, है ना। देन question number 33 देखिए, sometimes RBCs form a pile और स्टैक, ठीक है, नोन एज, ठीक है, तो रोलियक्स बोलते हैं उसको, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। देन 34 देखिए, bundle of His found in, जो बंडल ऑफ हिस है वो कहाँ मिलेंगे? हार्ट में मिलेंगे ऑब्वियसली, और हार्ट में भी कहाँ? वेंट्रिकल्स के अंदर। तो ये ऑप्शन थोड़े गड़बड़ है यहाँ पे, क्योंकि अगर आपसे मोर अप्रोप्रिएट पूछा तो ये दोनों एक साथ नहीं देख सकते, तो वेंट्रिकल भी इसका करेक्ट आंसर जाएगा, हार्ट में भी करेक्ट ऑप्शन जाएगा इसका, ठीक है। question number 35 देखिए, universal donor have no antigen, ठीक है, इन द आरबीसी मैंने अभी आपको समझाया था कि जो डोनर है, ठीक है, उस पर एंटीबॉडीज़ होती हैं ए और बी, लेकिन एंटीजन नहीं होते। तो यही पूछ रहा है, universal donor have no antigen in the RBC but have both antibodies A and B, ठीक है, they belong to blood group. तो कौन सा ब्लड ग्रुप कहलाएगा दोस्तों यूनिवर्सल डोनर्स का? ओ। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही समझाया था, ठीक है। और यूनिवर्सल रिसिपेंट अगर पूछे तो A B. The instrument used for measuring blood pressure, ठीक है, तो ये हो गया स्फैग्मोमैनोमीटर दोस्तों, ये तो क्लास, अ, 9th में ही आपको पढ़ा दिया होगा, ठीक है। अच्छा question है। ईसीजी आपको पता है हार्ट का प्रॉपर एक तरीके से इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम है, और, अ, स्टेथोस्कोप आपको पता है, ठीक है, ये क्या करता है, आपके हार्ट बीट मेजर करता है, ठीक है। ईईजी, ठीक है, ईईजी आपकी ब्रेन की मॉनिटर, जैसे ईसीजी हार्ट के लिए है वैसे ही जो ब्रेन के लिए वो ईईजी है, इंसेफेलो, ठीक है। तो ये आपके जो ऑप्शन जाएगा ब्लड प्रेशर के लिए जो मेजर करता है वो स्फैग्मोमैनोमीटर होगा। Then ECG is use to detect, ठीक है, हार्ट अटैक, हार्ट ब्लॉक, ये सारी चीज़ें डिटेक्ट कर सकता है ईसीजी, ठीक है। एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, ये ऑल ऑफ द अबव जाएगा इसका आंसर दोस्तों। 38 देखते हैं, which of the following has least urea, इसमें से सबसे कम यूरिया किस कहाँ होगा?
सबसे कम जो यूरिया है वो किसमें होगा, रीनल वेन में होगा ऑब्वियसली, क्योंकि जो रीनल आर्टरी है दोस्तों उसमें तो हो नहीं सकता, और हेपेटिक वगैरह में हो नहीं सकता, क्योंकि जो रीनल हैं यही जाती हैं किसकी, किडनी तक, है ना। और किडनी में जाने से पहले आर्टरी, रीनल आर्टरी जो होती है सबसे ज़्यादा मैक्सिमम रहता है उसके अंदर, उसके बाद जब सारा का सारा फिल्टर हो जाता है उसके बाद रीनल वेन जो है सप्लाई करती है, तो यहाँ पर रीनल वेन करेक्ट जाएगा। कार्डियक आउटपुट पर मिनट जो होता है वो नॉर्मल का कितना होता है दोस्तों, ये फाइव लीटर होना चाहिए। Then formation of blood corpuscles is known as, ठीक है, इसे हीमोपोइसिस बोलते हैं दोस्तों, है ना, लीवर के अंदर, ठीक है। एम्ब्रियोनिक कंडीशन किसमें बनता है, लीवर में बनता है दोस्तों। इनिशियली जो ब्लड कॉर्पसल्स बनती हैं वो किसमें, लीवर में बनती हैं। Then squeezing of leukocytes out from the capillary wall to fight foreign antigen is known as, ठीक है, डायपेडेसिस बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। और ये जो है ल्यूकोसाइट की स्क्वीजिंग जो है, ठीक है, ये मूवमेंट होता है क्योंकि इनका जो इरेगुलर शेप होता है और एक तरीके से ये मूवमेंट होता है ल्यूकोसाइट्स का आउट ऑफ द कैपिलरी, ठीक है। और ये कहाँ जा कर के लिम्फेटिक सिस्टम में जा कर के ये ल्यूकोसाइट्स जो है आ, आ जाती हैं, और फिर लिम्फेटिक सिस्टम में आने के बाद में इसका जो नाम हो जाता है वो क्या होता है, लिम्फोसाइट्स हो जाता है, ठीक है दोस्तों। तो कौन सा जो इस, इनका जो मूवमेंट है उसको क्या बोलते हैं, डायपेडेसिस बोलते हैं। Then to store blood some anticoagulant are added, ठीक है, ये सोडियम, अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्लड को स्टोर करने के लिए कुछ एंटीकोगुलेंट जो है वो डाले जाते हैं, सोडियम ऑक्सलेट, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है। Then blood does not transport oxygen in, ठीक है, तो इसमें से किसमें ब्लड जो है नहीं करता, मैन में करता है, फ्रॉग में भी ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करता है, कॉकरोच में नहीं करता, ठीक है दोस्तों, क्योंकि यहाँ तो ब्लड पाया ही नहीं जाता, ठीक है। फेरेटिमा, हाँ, इसमें ब्लड कैविटी पाई जाती है, ठीक है, हीमोसील कैविटी, लेकिन कॉकरोच में नहीं मिलती है दोस्तों। Then question number forty five, blood circulation that starts as capillaries and terminates as capillaries, ऐसे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, ऐसे सिस्टम को हम पोर्टल सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। कैपिलरीज से स्टार्ट हुआ और कैपिलरीज पे ही ख़त्म हो जाता है दोस्तों। Then after vaccination the body builds up, ठीक है, तो वैक्सीनेशन के बाद में एंटीटॉक्सिन्स नहीं डेवलप करेगी, टॉक्सिन्स नहीं, तो सिंपल क्वेश्चन हो गया, एंटीबॉडीज़ ही डेवलप करेगी दोस्तों, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखिए, which has the thickest wall, ठीक है, इसमें थिकेस्ट वॉल किसकी होगी, देखिए जो सबसे ज़्यादा प्रेशर लगाएगा या जिसका सबसे ज़्यादा काम है भेजने का उसकी थिकेस्ट होगी। और मुझे लगता है कि इसमें सबसे ज़्यादा थिकेस्ट आपको भी ने गैस कर लिया होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल ही करेगी, क्योंकि हम जानते हैं कि सबसे फाइनल जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो किस में आता है, जो ब्लड को सप्लाई जब होना है पूरी बॉडी में सर्कुलेट होना है, तो सबसे लास्ट जो रहता है ब्लड का कौन सा चैम्बर रहता है, लेफ्ट वेंट्रिकल। यहाँ पूरी जोर से जो है वो आर्टरीज़ की मदद से, या मैं कहूँ एओर्टा जो सबसे बड़ी आर्टरी है उसके थ्रू ये पूरी बॉडी में क्या हो जाता है, सर्कुलेट हो जाता है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, largest erythrocytes in vertebrate measuring 30 micron in diameter are found in. देखिए ये एम्फ्यूमा है, मैं बता दूं आपको, एम्फ्यूमा एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो एक तरीके से सैलेमेंडर स्पीसीज का है, ठीक है। देखने में आपको स्नेक जैसा लगेगा कुछ कुछ, और है ये सैलेमेंडर एम्फीबियंस के अंदर आता है, ठीक है, एम्फीबियंस के अंदर आता है। देखा गया है कि सबसे बड़ी आरबीसीज जो है इसके अंदर पाई जाती हैं दोस्तों, ठीक। क्वेश्चन नंबर 49 है, leukopenia is a condition in which, कौन सी कंडीशन होती है ल्यूकोपीनिया? इसमें दोस्तों जो टोटल ल्यूकोसाइट काउंट है वो कम हो जाता है, 5000 पर क्यूबिक मिलीमीटर से भी कम हो जाता है, ठीक है दोस्तों। तो इसका आंसर फर्स्ट जाने वाला है। देन क्वेश्चन नंबर 50 देखिए, amount of water present in blood plasma. ध्यान रखिएगा ब्लड प्लाज्मा में पूछा, ह्यूमन बॉडी में नहीं पूछा। ब्लड प्लाज्मा के अंदर 90% पानी होता है दोस्तों, है ना, बाकी प्रोटीन्स वगैरह होते हैं। देन 51 देखिए, volume of blood present in adult human, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। वैसे साढ़े पाँच लीटर तक होता है, लेकिन अगर यहाँ पाँच ही दिया हुआ है तो पाँच इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Major proteins of blood plasma are, तो तीन ही मेजर प्रोटीन है, एल्ब्यूमिन, ग्लोबुलिन और फाइब्रोनोजिन, ठीक है। इसमें कई बार फंक्शन भी पूछ लिए जाते हैं। जो एल्ब्यूमिन है दोस्तों, ये क्या करता है, it carries various substances throughout your body including hormone, vitamins and enzymes, ठीक है दोस्तों। अगर लो एल्ब्यूमिन लेवल है किसी का तो ये लीवर या किडनी की प्रॉब्लम को इंडिकेट कर सकता है। और दोस्तों जो हमारे ग्लोबुलिन्स हैं, ठीक है, ये भी प्रोटीन्स हैं और ये क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं लीवर फंक्शनिंग में, ब्लड क्लॉटिंग में और इन्फेक्शंस वगैरह के लिए फाइट करने में, ठीक है। तो ये जो है एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये इन्फेक्शंस वगैरह के लिए फाइटिंग में हेल्प करते हैं ग्लोबुलिन्स। फाइब्रोनोजिन ब्लड क्लॉटिंग के लिए दोस्तों। तो दोस्तों 53 क्वेश्चन है, E S R erythrocyte sedimentation rate क्या करता है। देखिए इसका मतलब होता है, ये एक्चुअल में जो ई एस आर होता है दोस्तों, इन्फ्लामेशन, ठीक है, जो इन्फ्लामेशन होता है उसको बताता है। अगर इसका डिग्री हाई है तो इन्फ्लामेशन ज़्यादा है। और इन्फ्लामेशन क्यों होगा बॉडी में, अगर कोई पैथोजेनिक अटैक हुआ है बॉडी में, ठीक है, या कोई डिजीज़ है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है इन्फ्लामेशन वगैरह, तो आप कह सकते हैं कि इन्फ्लामेशन तो ऑप्शन ही नहीं है इसमें, तो डिग्री ऑफ डिजीज़ को ये क्या करेगा, मीज़र करेगा, ठीक है। एरिथ्रोसाइट को काउंट नहीं करता, स्टडी प्लाज्मा नहीं करता, कैलकुलेशन हीमोग्लोबिन का नहीं करता। Then thromboplastin is produced by, ठीक है, थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या प्रोड्यूस करता है, है ना, किसके द्वारा सॉरी प्रोड्यूस होता है, तो दोनों, है ना, both platelets and damage tissue, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देखिए, question number 55, blood group agglutinogens A and B are found in, ठीक है, जो ब्लड ग्रुप्स हैं एग्लूटिनोजेंस ए एंड बी, या मैं कहूँ एंटीजन ए एंड बी, तो ये कहाँ आर बी सीज पे मिलते हैं। तो ये जो है आपके 55 क्वेश्चन यहाँ कंप्लीट हो गए दोस्तों।
तो दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो थे वो मैंने इस चैप्टर से या मैं कहूँ इस topic से करा दिए हैं। अभी ह्यूमन फिजियोलॉजी कंटिन्यू रहेगी, अभी एक्सक्रीटरी सिस्टम भी रह गया है, ट्रांसपोर्टेशन का भी कुछ पार्ट रह गया है। आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मैं जो आपको मैंने ये पेपर सॉल्व कराए हैं या मैं कहूँ ये क्वेश्चन सॉल्व जो आपको मैंने कराए हैं, वहाँ पे मैं इसकी रॉ फाइल्स जो हैं वो मैं आपको वहाँ पे प्रोवाइड करा दूँगा। और लिंक जो है टेलीग्राम का चैनल का वो आपके डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा दोस्तों। बाकी एग्ज़ाम जल्दी आने वाला है और नेक्स्ट वीडियो जो है मैं एक क्विक रिवीजन लेकर के आने वाला हूँ pgtbiology का जो यूपी का एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए। तो एक क्विक हम देख लेंगे, थोड़ा लंबा वीडियो उसका होगा, ठीक है। जो मेजर मेजर क्वेश्चंस होंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पूरी biology को एक बार रिवाइज़ कर लेंगे उनके थ्रू। तो दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए। टाइम बहुत कम है आप लोगों के पास तैयारी के लिए और मैं आप उम्मीद करता हूँ कि जितना पॉसिबल वीडियोस हैं वो लेकर के आऊँगा आपके लिए, ठीक है, जिससे हमारे सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाएँ। बाकी अपने दोस्तों में शेयर करिए channel. Thank you, all the best.